दियर स्टुडेंट्स, हम इस वीडियो में आज विद्युत रोधी ठोस पदार्तों के बारे में बात कर रहे हैं इसमें मैं आज एक्जाम्पल के तोर को ले रहा हूँ एस्बेस्टॉस यह एक प्राकर्तिक रेशेदार खनीच पदार्त है और इसका क्रिस्टोटाइल रूप वेपरी उपयों के लिए मुख्य साधन है क्रिस्टोटाइल मैंनिशियम सिलीकेट का हाइडरेटेट रूप है इसका आपेशित घनत्व 2.2 से 2.6 और गलंत आपकरम 1525 डिवी सेलसियस यानि 1525 डिवी सेलसियस मेल्टिंग पाइंट है यह बहुत उच आदर्ता ग्रहाई और कमरे के ताबमान पर भी इसमें लगबग 14 पर्तिशत यानि 14 पर्तिशत नमी होती है अता इसका प्रयोग इसे संसेचित करने के पश्चात ही पांचनिये है शुष्ट एस्पेस्टस का विद्यूत रोधी पर्तिशत लगबग 10 की गात 8 से 10 की गात 10 ओम मीटर है और परवैद्यूत समर्थे लगबग 40 किलो वोल्ट पर संसेचित एस्पेस्टस के लिए यह मान 3 से 4 गुना बढ़ जाता है प्रन्तू 100 डिगी सेल्सियस ताप्रम के बाद इसके परवैद्यूत समर्थे में कमी आती है एस्पेस्टस को वैद्यूत और प्योग में कागच, फीता, कपड़ा, बोड तता एस्पेस्टस सिमेंट के रूप में प्रयोग किया जाता है इसे क्रत्रिम विद्धुत रोधी रेजिन में पूरक या भरन पदार की माती भी रियोग करते हैं एस्पेस्टस सीमेंट उत्पात जांत्रिक रूप से कठोर एवं मदबूत ताप, परतिरोधी छड़ों, ट्योग, सिलिंडर तता प्लेटों की सरंचना के लिए रियोग किया जाता है इसका उत्योग वायू शित्यत ट्रांस्फॉर्मर की सरंचना के लिए पैनल बोर्ड, आर्किंग बेरियर, विद्धुत रोधी ट्यूब और सिलिंडर आदी में भी किया जाता है एस्पेस्टस के विबिन रूपनों का उत्योग संशेप में मैं बता रहा हूँ पहला है एस्पेस्टस टेप यह उच्च तापकरम पर प्रचालित उपकरणों में प्रयोग किया जाता है जैसे रेलवे, मोटर, ट्रांस्फॉर्मर, कुंडलन, शुंबक कुंडली आदी में है दूसरा, एस्पेस्टस वस्त्र, इसका मुक्य उप्योग विद्यूत सक्षा कंबलों में है तीसरा, एस्पेस्टस स्लीव, इसे अगनी परतिरोदक विद्यूत रोधी में और कुंडली लीड आदी में प्रयोग किया जाता है चौथा, एस्पेस्टस पेपर एवं बोर्ड, इसे निम्न बोर्ड ता उच्छ धारा एवं उच्छ तापकरम स्थितियों के लिए ब्योग करते हैं जैसे आग परतिरोदक, आर्किंग बेरियर, आर्मेचर कुंडलन, विद्यूत रोधन आदी में किया जाता है पांच माहें, एस्पेस्टस सिमेंट, इसका उप्योग विद्यूत पैनल बोर्ड, एवं आर्कन उपर रोधन आदी में भी किया जाता है नेक्स में ले रहाँ, कांच उत्पाद, यानि की ग्लास प्रडेक्ट्स, जो की विद्यूत रोधी बताता है इलेक्ट्रिकल इंजिनेर में ग्लास का बहुत महत्पुनिस्तान है, कांच की 0.002 सेंटिमेटर थिक शीट बनाकर उसे कैपिस्टस में प्रयोग किया जा सकता है और 0.0005 सेंटिमेटर पतले रेशे बनाकर कांच का सूथ और बुना हुआ टेप बनाया जा सकता है इस टेप को कार्वनिक रेशिन पधारतों के बिना या रेशिन पधारतों के साथ हाई टेंपरेचर पर विद्धूत रोदी के रूत में प्रयोग किया जा सकता है नाव नैचरल रबर यानि प्रकरतिक रबर प्राकर्तिक रबड का सबसे महत्पून्स नोत रबड का पेड़ है जिसे हीविया ब्रेसनेस्स कहते हैं इस रबड के पेड़ के वनस्पति दूद या लेटेक्स यानि आशीर से रबड बनाया जाता है इस आशीर में रबड के लगबग 40% ठोस गोलकन होते हैं रबड प्राक करने के लिए आशीर में उपस्तित पानी की मात्रा का वाश्पि कर्म करते हैं और उसे तनु एसिटिक अम्ल या फॉर्मिक अम्ल के द्वारा अमलिकत करके उसका अवशेपन तवरित करते हैं आशीर को बिना अमलिकत किये भी गरम करके उससे अवशेप बोलकर रात किये जा सकते हैं इस अवशेपों को दो कर रबड के अंदर उपस्तित अशुद्यों को साफ किया जाता है अशुद्यों को साफ करने के प्रश्चाद इसे सुका कर वांचित दाब द्वरा शीट के रूप में रात कर लिया जाता है जद भी प्राकर्तिक रबड काफी लचिला होता है और इसका हिस्ट्रेसिस भी नियून होता है प्रंतु यह गरम करने पर नरम और ठंडा करने पर कठोर हो जाता है यह लगबग 30 डिगी सेल्सेस पर ही चिपचिपा और लगबग 5 डिगी सेल्सेस पर कठोर हो जाता है यह नरम होते हुए भी ऑक्सी करन के पश्चाद भंगुर होने लगता है और इसका प्रकाश एवम अल्ट्रावायलेट वीकरम से भी जरन होता है अत्या प्रकर्तिक रबढ के गुनों में सुधार के लिए इसका वलकिनीकरन किया जाता है Valkanization यानि वलकिनीकरन वलकनी करन प्रक्रिया में प्राकर्तिक रबड को बंदक के साथ सयुक्त करते हैं इसमें कच्छे प्राकर्तिक रबड को एक से पांच प्रतिशत गंदक के साथ भापताप करम लगबग 120 से 160 डिगरी सेसे तक 5 से 50 मिनट तक गरम करते हैं या ठंडे रबड की शीट की अवस्ता में ही सलफर क्लोराइट घोल के साथ अर्तिक्रिया अराते हैं इस प्रकार से प्राप वलनिक रबड के जो गुन है वो और दोश निमन है पहला हम गुन ले रहे हैं मेरिट्स पहला रबड अप्रेक्षा कर शक्तिशाली कठोर और स्द्रड होता है दूसरा प्राइट इस पर ऑक्सीकरन प्रभाव कम पढ़ता है और अन्यवायो मंदली प्रभावों से कम प्रभावित होता है तीसरा यह रसाइनी घोलों में भी नहीं बोलता अब इसके डिमेरिट्स यानि दोश यह सूरी के प्रकाश एवं अल्ट्रवायलिक विक्रिण से प्रभावित होता है दूसरा प्राइट यह लगबग 60 डिग्री ताप्रम पर भंगुर हो जाता है और इसमें दरारे विक्षित होने लगती है तीसरा प्राइट इसमें उपस्तित गंदक तामबे के साथ परतिक्रिया करती है और जिससे केबल में प्रिक्थ ताम्र तारों को टिन किया जाता है इसकी विद्यूत एवं ताप चालगता घटती है यह पेट्रोलियम तेलों से कच्चे रबड की वांति प्रभावित होता है अब हम बात करें आर्टिफिशिल या सिंथेटिक रबड या क्रत्रिम या संसलेशिस रबड अधिकान संसलेशी रबड का आधार पेट्रोलियम और कोयला उप्पाद है यह प्राकर्तिक रबड के ही समरूप है और इसे ताप सुगटे विडनिल कुछ भोलोकों से प्राथ करते हैं इसके मुखे गुण तेल परतिरोदी, जरन परतिरोदी और निम्र ताप नमेता आधी प्राकर्तिक रबड की अपेच्छा अच्छे होते हैं पॉलिमिनायल क्लोराइट यानि PVC को एसे टिलिन और हाइट्रोजन क्लोराइट की 50 से 55 दिलिस से पर उत्परे रख कैटलिस्ट यानि की H2O2 की उपस्तिती में परतिक्रिया करा कर प्राप्त किया जाता है इसके अतिरिक्त गैसी विनायल क्लोराइट का बहूली करन करके भी PVC प्राप्त किये जा सकते हैं PVC के गुनों में सुधार के लिए उसमें भरन यानि फिलिंग पदार जैसे लकड़ी का बुरादा, कपड़ा, हैस्बस्टस, रेशा कांच, चोर्ण आधी मिलाते हैं जो कि इसमें सिकुडन वा दरारे बनने से लोकते हैं सेकिंड, सुगटैक आरी, जैसे टाइक्रिसाइल, फॉसफेट, डाइबुटाइल, नफ्तलेट आधी मिलाते हैं जो कि PVC को नम में और घड़ाई योग्य बनाते हैं और उसके बहुती गुणों पर नियंदन रखते हैं तीसरा पाइंट है, इस्ताइट जैसे साबुन, लेडिस्टेरेट, कैल्शिम अकसाइट, कैल्शिम कार्बोरेट, आधी मिलाते हैं जो कि गर्मी के कारण PVC में हाइट्रोजन कुलोराइट के निकलने को रोपते हैं योग्य के रूप में PVC में वंचित रंग मिलाते हैं, जिससे तार और केबल लीडों की पहचानने में सायता मिलती है PVC एक अच्छा वैद्यूत रोधी बदार्थ है परवैद्यूत सामर्थे इसका लबबग 300 किलो वोल्ट पर सैंटीमेटर है परवैद्यूत स्तिरांग इसका 53.3 से 3.6 तथा 10.6 हर्ट्स आवर्ती है इसका परवैद्यूत स्तिरांग स्तिर्न रहकर आवर्ती के साथ बदलता है इसका शक्ति गुनान 0.015 से 0.02 तक 106 हर्ट्स आवर्त तक है जोकि अपेशागर्ट उच है इसका अपेशिक धनत 1.2 से 1.6 अधिक्तम कारेकारी ताप्रम इसका 90 डिली सेल्सियस है नर्म होने पर ताप्रम 120 डिली सेल्सियस तक होता है इसका आयतन परतिरोद 10 की गाद 12 ओम मीटर है यह संचारन आदर्ता सोशन एवं अप गर्शन का अच्छा परतिरोदी है यह जोलनशिल नहीं है इस पर असाइनी परतिरीका का प्रभाव नगने होता है ओजोन और अल्ट्रा वायलेट किन्नों का परतिरोदी है यह नम्मे और अलका है PVC का उप्योग मुक्यता निम्न बोड़ता तार और केबल के विद्धूत रोदी के लिए करते हैं तता इसके नम्मे गुनों के कारण तारों के आवरन विद्धूत रोदी स्लिविंग और केबल शितलिंग के लिए से प्रयोग करते हैं पीवीजी के जो है, कन्ड्यूट के रूप में भी हम पाइपों के रूप में ताम में लेते हैं पीवीजी फिल्म, पीवीसी टेप, शुष्क वैटरम में विधर दुद्री के लिए भी समानेत हैं इनका र्योग किया जाता है नेक्स मेटिर हम ले रहें बेकलाइट बेकलाइट ये गुंदरम जा है प्रपर्टीज वो इस परकार है इसका आयतन परतिरोद 10 की गाच्छे ओम सेंटिमेटर होता है इसका डायलेक्टिक कॉंस्टेंट 2.3 से 5.9 तक होता है आपेशद घनत्व इसका 0.92 से 1.75 होता है डायल इसके प्रियोग अभागा करते मेजरिंग इंस्ट्रोमेट के पैनल तता शीट बनाने में लो वोल्टेज स्विच बनाने में नमी पत्रोदक पड़तो होर्त तो यंत्रों के टर्मिनल या गुंडी बनाने में यंत्री कुप्यों वेत्व किया जबता है नेक्स हम जो है वो ले रहे हैं हमारे लिक्विड इंसलिटिंग मेट्रेल्स और उनके गुंड यानि तरल विद्धुत्रोधी बदार एवं उनके गुंद दरम जिसमें से से पहले हम ले रहे हैं ट्रांस्फोर्मर ओयल को जूज करने के दो उदेश होते हैं यह ट्रांस्फोर्मर की वाइंडिंग एवं कोर्स से ट्रांस्फोर्मर का बहाई शितलन सतय तक ताप संतारित करने के लिए मध्यम का कारे करता है दूसरा यह transformer की winding का insulation बनाय रखने में भी help करता है यानि की cooling में और insulation में दो जगा इनका काम होता है अब इसकी character 6 क्या है Registivity इसकी 20 degree Celsius पर 10 की गार 10 ohm है Dialectric constant इसका 2.2 होता है आपशिक धनत 0.88 Oxygen के बाद अमलेता 2.5 Flash point 135 degree Celsius Viscosity इसकी 38 degree Celsius पर 37 होती है Dialectic loss 100 degree Celsius पर 50 हट्स पर 0.001 Vicious उसमा इसकी 0.425 Dialectic strength इसकी होती है 40 किलो वोल्ट एक मिनट के लिए अब इसे गुंधरम जाने की प्रापर्टी यह नमी अब शोशक नहीं होना चाहिए Dialect strength उच होने चाहिए इसकी resistivity high होनी चाहिए इसकी viscosity low होनी चाहिए Flash point high होना चाहिए या जवलनशिल नहीं होना चाहिए इसका वाश्पिकरन भी नहीं होना चाहिए Vicious उसमा हाई हो ताकि अधिक सदी शीतिलन प्रभाव उत्पन कर सके वातावरन में इसका ओक्सी करन नहीं होना चाहिए और अमलेता भी उत्पन ना हो नौ मिनरल इंसिलेटिंग को हनीच विद्धुत्रोधी तेल ये हाइट्रोजन और कार्बन की योगिक हैं यानि हाइड्रोकार्बन है और इन्हें जमीन के अंदर से प्राप्त होने वाले कच्छे यानि क्रिवड पैट्रोजन को परिश्कत करकर के प्राप्त किया जाता है इनमें आंशी प्रीप से एलिफेटिक योगिक होते हैं और इन्हें समाने सूथ CnH2n-2 और CnH2n से ब्रेट जाज़ता है बहुत से खनीज तेलों में काफी आंशी ऐरोमेटिक योगिकों का भी होता है और एरोमेटिक तेलों प्रता एलिफेटिक अवेवों का अनुपाद टेल प्राप्ति सादन पर और उसे प्रश्कत करने के परिकड़ पर निर्बब करता है विविन ब्रांड के खनीज तेलों की उपलब्दी के कारण यह जानना निवार हो जाता है कि एक विशेश ब्रांड के तेल की भौतिक, ताप्य, रसाइनिक एवं विद्धूत अबिलक्षन क्या है और इसे किस परकार के उपलब्दी में प्रयोग करना उप्युक्त होगा और किन उपलब्दी उपलब्दी इस्थिति में यह जानना वांचनी है कि उस तेल के ताप्य और भाव, यानि फ्लो अबिलक्षन क्या है जबकि तेल की आयो की जानकारी उसके रसाइनी गुनों से प्राप्त होती है कुछ उपकरन जैसे ट्रांसफॉर्मर, तेल पुरित बुशिंग, परिपत, वियोजग और तेल निमिजित केबलों में तेल को बदला जा सकता है परंतु संगारित्रों, संसेचित केबलों और सील्ड इलेक्टरिक उपकरणों में तेल को बदलना प्राय संबब नहीं होता तेल की निम्न परावैद्यूत समर्चे तेल में दुशित होने और तेल में पाने की उपस्तिती को इंगित करती है पुछ उदासनी करण संख्या तेल की अमलिता को परदशित करती है यह अमलिता तेल की प्रयोग के समय में आक्सिकरण दोरा उत्पन हो जाती है तेल में बंदग की उपस्तिकरण तेल में निमजित लोह भागों को संक्षनित कर सकती है तेल में उपस्तित गैस और पाने की मात्रा कुपकरन के परचालन को परभावित करती है अब हम रहे जाएं लास्ट अम ले रहे हैं इसमें गैसियस इंसुलेटिंग मेट्रियल और उनकी प्रपट गैसी विद्धुद्रोधी पदार तैमा में उनके गुंदरम इसका घनतवार वायू के पेक्षा बहुत कम यानि एक बटा चौदा होता है इसकी विशिष्ट उश्मा तीन पॉइंट चार कैलोरी पर ग्राम बिगरी सेल्सियस जो की वायू की लगबग चौदा गुना होती है इसकी चालकता वायू की अधुना होती है डालेक्टिस स्रेंद 18 किलो वोल्ट पर संटिमेंट होती है डालेक्टिक कॉंस्टेंट 1.000254 होती है डालेक्टिक कॉंस्टेंट इसका जो है वो 1.000254 होता है और आपेशे घनत इसका 0.0008988 होता है इसके प्रयोग जहें हम कैसे कर इसके बाद हम ले रहे हैं एयर वाजू इश्वर का एक अनुपम उपहार है ना चाहतो है भी इसका उपयोग विद्धुत मशीनों विद्धुत उपकरणों एवं उपसयंत्रों और विद्धुत संचरन लाइनों आदी में विद्धुत रोधी माध्यम के रूप में करते है इसका विद्धुत उद्धी परतिरोथ बहुत ही उच होता है परन्तु नम वातावर्ण में काफी कम मजाता है नमी के कारण इसकी परावैदुत सामर्थे भी गटती है इसमें परावैदुत हानिया भी नगने होती है परन्तु उच वोल्टता पर वायू में संचार लाइ परवेद्विक माध्यम परधान करने के लिए किया जरता है नेक्स्ट है हमारा सल्फर हेक्सा फ्लोराइड स्फिक्स इसके गुंदरम यानी प्रोपटी इसके काला है डायलेक्ट कॉंस्टेंट इसको होता है 1.002084 डायलेक्ट स्टेंट होती है इसकी 73 किलो वोल्ट पर सेंटिमेटर से 80 किलो वोल्ट पर सेंटिमेटर अपेश्ट घनत होता है 0.00614 स्पेसिटिक हीट 0.142 या वाजू के अप्रेक्षा लबबग 5 गोना भारी होता है और इसके प्रेयोग जो है वो इस परकार है सरकिट ब्रेकर स्पेक्ट प्रेयोग लिया जाता है इसका इसके अलावा SF6 का प्रेयोग विद्ध रोधी माध्यम के रूप में केबलों में, ट्रांसफॉर्मर में, एक्स रेज में, माइक्रोवेव उपरनों में विद्ध मापन उप्यंत्रों में और गैस लेजर आदी में किया जाता है Thank you